Om Sai Ram welcome to my channel. आज थर्सडे है तो हर घर में हर बाबा का डिवोटी बाबा से पूजा करता है और बहुत सी उम्मीदें रखता है कि बाबा मेरी रक्षा करो, मेरे ये सपने पूरे करो। वैसे ही मैंने भी बाबा से पूछा, बाबा आप हो कि नहीं? मैं जो पूछती हूँ उसका समाधान हमें देंगे कि नहीं करके। और मैंने पूजा किया और पूजा के बाद मैं बस अपने काम में लगी थी और इतने में देखती हूँ ना कि देखो पूरे दिए बुझ गए हैं पर एक दिया ऐसे ही जल रहा है। तो मुझे आश्चर्य ये हो रहा है, सब में तो तेल इक्वली डाला था मैंने, इसका तो अलग नहीं डाला। तो ये चमत्कारी है कि बाबा हमें ये बताना चाहते हैं कि मैं हूँ और तुम्हारी रक्षा कर रहा हूँ। बस मैंने बाबा से पूछा, बाबा ने इस तरह से मुझे समाधान दिया है। ये बाबा की कृपा के सिवा और क्या हो सकता है। मुझे बहुत आश्चर्य हो रहा है कि शिरडी के Sai baba मुझे कई चमत्कार दिए हैं, दिखाए हैं, पर ऐसे चमत्कार तो मैं लाइव देख रही हूँ। मुझे तो आश्चर्य हो रहा है कि बाबा मेरे ही साथ हैं और मैं हरदम मन में यही सोचती हूँ कि बाबा हैं मेरे साथ, पर ऐसे चमत्कार लाइव दिखाना तो मेरा सौभाग्य है। और मेरे साई के सभी जो भी डिवोटीज़ हैं, बाबा की कृपा उन पर सदा रहे और हर समय के लिए रहे। और बाबा पर पूरा विश्वास के साथ पूजा करो, बाबा ज़रूर आपकी रक्षा करेंगे और आपको कृपा करेंगे। बस विश्वास के साथ चलते जाओ, बस उसी प्रेम के साथ, उसी शिद्दत के साथ बाबा के साथ रहो। बाबा के दिए हुए हर वचन को निभाओ और पूरे बुरे चीज़ जो भी है ना, उसे बाबा के चरणों पे छोड़ दो और फिर देखो बाबा किस तरह से आपकी रक्षा करते हैं और किस तरह से आपकी ज़िंदगियां बदल जाती हैं। पहले खुद को बदलो, फिर बाबा अपने आप अपनी कृपा आप पर दिखा देंगे। ओम साई राम।